मुख्यमंत्री हेमंद सोरेन ने जहारखंड जनजातिय महतसफ का लोगो विधानसभा परिसर में जारी किया। उन्होंने कहा कि जनजातिय समाच की आवाच को बुलंद करने का ये प्रैस है। 9 और 10 अगस्त को मुरहबादी मैदान में दो दिफसी विश्व दिवासी दिवस आयुजित होगा। कारिकरम आयुजित होने का पहला बढ़ावाज है। आज उसी कारिकरम का प्रतीक चिर्न और लोगो जारी किया। जनजाती समाच के दस्तारीक के कारिकरम का लोगो हमने जारी किया। उन्होंने कहा कि कई लोग इसके गवाँ बनें। आने वाले विश्व दिवासी दिवसमारोह का भी आप गवाँ बनेंगे। बीस वर्षों में पहली बार राज के जनजाती समारोह आयोजित किया जा रहा है। ये पहले चड़म में शुरू हो रहा है। अन्य राज्यों के जनजाती समुहों की सहवागता सुनिश्चित की जाएगी। कारिकरम की शुरुआत कर रहे हैं। इसके बाद और मचबूती प्रदान करेंगे सरकार की यही सोच है। के तहत हमने जनजाती महुतसफ के कारिकरम की घोशना की है। प्रतीक जिहन के अनावरण कारिकरम में उपस्तित विधायकों और कर्मचारियों को धन्यवाद दिया। कारिकरम में ग्रामी विकास मंत्री आलमगीर आलम, कल्यान मंत्री चंपाई, सोरेन, हेलकूद और युवाकारे मंत्री हफीजूल हसन मौजूद थे। विधान सबार सभागार में आने वाले अगामी नौ तारीक को, जिसे हम जन जाती है, दिवस के रूप में भी जानते हैं। उस दिन के सुब उसर पर इस बार सरकार ने लिने लिया है, कि जारखन चुकी जन जातिये बहुल राज है, और बड़े पैमाने पर यहां पर जन जातिया वास करती हैं। और यहां की जन जातियों ने अपना एक अलग पहचान अलग इत्यास में नाम दर्ज कराया है। इस राज के जन जातिये समाज के लोगों ने राज के कोने कोने से में ये बसे हुए हैं। और सदियों से ये समाज अपने आप को, अपने समाज को, अपनी संस्क्रिती को, अपनी सभ्यता को लेकर हमेशा के कोई ना कोई संगर्श करता रहा है। वैसे इस राज को हम बीर भूवी के रूप से भी जानते हैं। जहां भगवान, बिर्सा, मुंडा, सिदू, कानू, तिलका, माजी, चांद, भैरो जैसे लोग, बीर, बुद्धु, बगट, तरंगना, खड़िया, सेख, विकारी जैसे लोग, इस धर्ती पर जन्ग में और इस राज के लिए अपनी कुर्बानियां भी ती। अभी कई ऐसे इधिहास के पन्ने, खंगालने बाकी हैं, जहां हम सम को जन जातिये समाज को जानने पहचानने की अवसक्ता हैं, और इसी समू को विराश्टि पतल तर पहुचाने का सरकार ने निर्ने लिया हैं, और इसे एक भाविय कारिकरम के माध्यम से, जन जातिये समाज के आवाज को बुलंद करने का एक प्रयास सरकार ने किया है, जो अगामी नौ और दस तारीक को मुरावादी मैदान में आईवीत होगा, और निस्षित रूप से कारिकरम आईवीत होने का पहला पढ़ाव उसका लोगो होता है, उसका प्रतिक चिन होता है, उसको लेकर आज हम लोगों ने जन जाते हैं समाज के लिए होने वाले नौ अप्दस तारीक के कारिकरम काज प्रतिक चिन का अनावरन क्या है, आप सब लोग आज इसके गवाव बने और इस आने वाले भावे कारिकरम का भी आप गवाव बनेंगे, और मुझे उमीद है कि बीस वर्सों में पहली बार जारकंड में राज के जहन जाती है समूब, और ये पहले चरण में सुरुवाद की गई इस कारिकरम में और भी राजियों के जहन जाती है समूब, का भी जमावड़ा आपको देखने को मिलेगा और हमारा प्रयास है इस कारिकरम का सुरुवाद हम लोग इस बार नौ तारिक से तो कर रहे हैं, लेकिन इसके बाद इसको और मजबूती परदान करने का सरकार का सोच है, उसके तहर आज हमने इस जन जाती है महुत सौब मनाने करनी नहीं लिया है, अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें, साथी वेल आइकन बटन दबाना न भूलें।